एक चोर जो है 225 मीटर की दूरी एक पुलिसकर्मी को देखकर भागने लगा। पुलिसकर्मी ने तुरंत उसका पीछा करना शुरू कर दिया। चोर और पुलिस की चाल क्रमशः 9 किलोमीटर प्रति घंटा और 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। चार दशमलव दो मिनट के बाद उनके बीच की दूरी कितनी होगी? अब देखो, हमें जो चोर है वो भी सेम डायरेक्शन में जाएगा, पुलिस भी सेम डायरेक्शन में जाएगा, तभी तो चोर को पुलिस पकड़ पाएगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि इनके स्पीड का रेशियो हमें दे रखा है कितना, नौ अनुपात दस से, तो डिस्टेंस का भी रेशियो वही होगा। तो हम कह सकते हैं भाई डिस्टेंस का रेशियो भी नौ अनुपात दस होगा। चोर नौ यूनिट भागेगा और पुलिस जो है दस यूनिट भागेगा, क्योंकि यहाँ से लेकर इस पॉइंट पर आके कहीं ना कहीं चोर पकड़ा जाएगा। उस केस में क्या होगा, डिस्टेंस दोनों के बीच में कांस्टेंट होंगे। यानी हम कह सकते हैं कि इनके रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, या फिर आप इसको डिस्टेंस ना समझ के ऐसे समझो कि भाई चोर की स्पीड ये है, पुलिस की स्पीड ये है, दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, एक किलोमीटर प्रति घंटा। एक किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि उनके बीच की दूरी जो है रिलेटिव स्पीड एक किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि साठ मिनट में इनके बीच की दूरी कितनी होगी, साठ मिनट में एक किलोमीटर होगी, या फिर साठ मिनट में एक हज़ार मीटर होगी। आप ऐसे समझो साठ मिनट में एक हज़ार मीटर होगी। तो हमें क्या करना है, चार पॉइंट दो मिनट के बाद उनकी डिस्टेंस निकालनी है ना, चार पॉइंट दो मिनट के बाद उनकी डिस्टेंस निकालनी है। तो हम यहाँ से ऐसे भी कर सकते हैं भाई कि अगर साठ मिनट में साठ मिनट में उनके बीच की दूरी एक हज़ार मीटर की है तो एक मिनट में कितनी होगी, एक हज़ार मीटर बटे में साठ। हमें निकालना है चार पॉइंट दो मिनट के बाद में, तो फोर पॉइंट टू से मल्टीप्लाई कर दो, बटे में दस हो जाएगा। यहाँ पर दो जीरो से आपका दो जीरो कट जाएगा यहाँ से, छः सात बयालीस, यानी कि चार दशमलव दो मिनट के बाद मैं बात करूँ तो उनके बीच में से सत्तर मीटर जो गैप हो वो कवर हो चुका होगा। यानी कहने का मतलब ये हुआ भाई साठ मिनट में उनके बीच की गैप की दूरी कितनी है, एक हज़ार मीटर है, तो चार पॉइंट दो मीटर, चार पॉइंट दो मिनट में उनके बीच की जो डिस्टेंस होगी वो सत्तर मीटर कम हो गई होगी, सत्तर मीटर कम हो गई होगी। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि अब इनके बीच के जो डिस्टेंस दो सौ पच्चीस मीटर है तो चार पॉइंट टू मिनट के बाद सत्तर मीटर और डिस्टेंस कम कर दो यहाँ से, तो ये निकल कर आ जाएगा कितना आपका पाँच, बारह में सात जाएगा पाँच और जाएगा one, one fifty five metre. यानी कहने का मतलब ये हुआ कि उनके बीच की जो डिस्टेंस होगी चार दशमलव दो मीटर मिनट के बाद एक सौ पचपन मीटर हो जाएगी। कितनी भाई, एक सौ पचपन मीटर हो जाएगी। मुझे उम्मीद है क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा।